Hello friends, welcome back to our channel. Himachal culture की सीरीज़ जो हम डिस्कस कर रहे हैं उसमें हम Festivals डिस्कस कर रहे हैं और फेस्टिवल का ये पार्ट टू है हमारा। और आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा इंडियन मंथ का कैलेंडर। लास्ट वीडियो में भी हमने डिस्कस किया था, तो प्लीज़ स्टूडेंट इसे स्किप ना करें, बहुत इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, तो प्लीज़ इस चीज़ को अवॉइड ना करें। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और जो पहला हम फेस्टिवल डिस्कस करेंगे वो है सैर। सैर एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है लोअर हिमाचल का, स्पेशली डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा, मंडी, बिलासपुर, हमीरपुर में बड़ी धूमधाम से इसे सौज के महीने में मनाया जाता है। सौज का जो महीना है लोकल मंथ है, जिसे हम इंडियन कैलेंडर के अकॉर्डिंगली अश्विन का मंथ जानते हैं। बड़ी धूमधाम से इसे पहली तारीख को मनाया जाता है सौज के महीने में। और ये मान्यता है कि महासू एरिया के जो लोग हैं, वो जो समृद्ध लोग होते हैं, वो इस दिन बार्बर्स को जो है पैसे भी देते हैं। और काफ़ी पुरानी प्रथा है, बट अब शायद इस प्रथा का प्रचलन ज़्यादा नहीं रहा है। और जो सैर का फेस्टिवल है हमारा, वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है और बड़ी धूमधाम से इसे मनाया जाता है। चंबा में इस त्यौहार को सैर की संक्रांत के रूप में भी मनाते हैं, जो सेम डेट को ही होती है। जो संक्रांत है, तो संक्रांत जो है लोकल हिमाचल में जो है और हिमा जो कहा जाता है, वो किसी भी इंडियन कैलेंडर के अकॉर्डिंग जो मंथ का पहला दिन होता है उसे संक्रांत और साजा कहा जाता है। तो इसीलिए चंबा में इसे सैर की संक्रांत के रूप में मनाया जाता है। और आपको बताना चाहेंगे कि हमारी कुछ पब्लिकेशंस भी हैं हीलियोस कोचिंग की, जैसे हिमाचल 360 डिग्री है जो हिमाचल को फोकस करती है, हीलियोस 120 और हीलियोस 270 है जो Allied और एच एस मेंस के लिए स्पेशली है। और इसके अलावा हिंदी में भी हिमाचल 360 जो है अवेलेबल है, तो आप नियरेस्ट बुक स्टोर्स जाके इन बुक्स को ले सकते हैं या फिर हमें भी कॉल आप कर सकते हैं। हमारा अगला जो फेस्टिवल है वो लोसर फेस्टिवल। लोसर भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जो लाहौल स्पीति और किन्नौर में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। लाहौल स्पीति और किन्नौर के अलावा ये हिमाचल के उन एरियाज़ में भी मनाया जाता है जहां बुद्धिस्ट जो कम्युनिटी के लोग हैं वो रहते हैं। बेसिकली जो लोसर है वो बौद्ध धर्म का न्यू ईयर फेस्टिवल है। बौद्ध धर्म के कैलेंडर के अकॉर्डिंगली इस दिन जो है बौद्ध धर्म के अनुयायियों का जो साल है वो शुरू होता है। किन्नौरी भाषा में लोसर का मतलब होता है नया साल। बड़ी धूमधाम से इस त्यौहार को मनाया जाता है। और ये भी प्रथा है, इसकी जो हिस्टोरिकल जो इसकी इम्पोर्टेंस है, यह मान्यता है कि जो इस दिन जो है तिब्बत में जो है आपका बौद्ध धर्म का आगमन हुआ था और इस खुशी के अवसर पे भी इसे मनाया जाता है। तब से इसकी प्रथा जो है चली आई है। और लोसर के फेस्टिवल के टाइम मेले भी लगते हैं इन कंसर्न एरियाज़ में। और जो लोग हैं वो छाम और शॉन डांस भी परफॉर्म करते हैं इस खुशी के मौके पे। अगला जो हमारा फेस्टिवल है वो हालदा फेस्टिवल। हालदा फेस्टिवल भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है चंद्र और भागा वैलीज़ का, जो लाहौल स्पीति में है। इसे भी नए नववर्ष के आगमन के तौर पे जो मनाया जाता है हर साल, और पतन वैली में इसे खोगला के रूप में मनाया जाता है। बेसिकली जो है हालदा जो है ये it is a festival of lights, और जो पौष और माह के महीने में मनाया जाता है। स्थानीय भाषा में हालदा का जो मतलब है वो टॉर्च होती है, जो जिसे हम कह सकते हैं हिंदी में मशाल, जो आपका सूखी लकड़ी और देवदार की घास से बनती है। और शाम के वक्त जो है लोग एक कॉमन प्लेस में इकट्ठा होके जो गांव में आपका चौबारा होता है वहाँ इन मशालों को लेके आते हैं और वहाँ उन्हें जला के बड़ी धूमधाम से जो है देवी देवताओं का पूजन करते हैं और नाचते गाते हैं। स्थानीय देवताओं का काफ़ी महत्व है इस सेरेमनी में जो हल्दा की होती है, और इसकी जो इम्पोर्टेंस है इसे जो माना जाता है वो दिवाली के इक्विवेलेंट माना जाता है। तो लाहौल और स्पीति के लोगों का काफ़ी प्रमुख त्यौहार है जो ऑलमोस्ट आपका इक्विवेलेंट टू दिवाली है और काफ़ी हद तक ये सिमिलर भी है दिवाली की तरह, इसलिए इसे फेस्टिवल ऑफ लाइट्स भी कहा जाता है। अगला हमारा जो फेस्टिवल है वह गोची फेस्टिवल। गोची फेस्टिवल भी एक प्रमुख फेस्टिवल है भागा वैली का, जो फागुन के महीने में मनाया जाता है। इस त्यौहार को गोटसी के रूप में भी जाना जाता है और केलोंग में काफ़ी धूमधाम से इसे मनाया जाता है, जो लाहौल स्पीति में है आपका। और इसकी जो खास बात ये है गोची की कि एक आपका कॉम्युनल जो है एक त्यौहार है जो पूरे गांव भर के लोग इकट्ठा होकर मनाते हैं। इसकी जो मान्यता ये है कि जितने भी एक वर्ष में जितने भी मेल चिल्ड्रन जो हैं किसी भी गांव में पैदा होते हैं, उन बच्चों का ये जो है एक सामूहिक तौर पे जो जन्मदिन मनाया जाता है, जो बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। लाहौल स्पीति में अलग अलग एरियाज़ में अलग अलग रिचुअल्स फॉलो करके इसे मनाया जाता है। केलोंग में जिस तरह से ये मानते हैं कि वहाँ एक पेड़ है, उस पेड़ की पूजा करते हैं, और कई जगह पे जो है आपकी घी और मिट्टी की जो है बकरी बनाई जाती है और फिर उसे चढ़ाया जाता है। और पुराने समय में पशु बलि की भी जो प्रथा थी, परंतु जो अब है इस तरह की प्रथा जो है वो प्रचलन में नहीं है, इसलिए मिट्टी और घी की गोट बना के जो है वो देवी या देवताओं को अर्पण की जाती है। और इस दिन जो है इस गोची फेस्टिवल में जो पंडित हैं, जिसे स्थानीय भाषा में लगदाम्पा भी कहा जाता है, वो हवा में तीर मार के जो है बच्चों की कामना के उज्जवल भविष्य की जो कामना करते हैं। तो इस इसी तरह से काफ़ी प्रमुख त्यौहार है जो बड़ी धूमधाम से पूरे एरिया में मनाया जाता है।
हमारा जो अगला त्यौहार है जो हम डिस्कस करेंगे वह बैसाखी। बैसाखी पूरे इंडिया का बहुत फेमस त्यौहार है और बड़ी धूमधाम से इसे हिमाचल में भी मनाया जाता है। हिमाचल में से अलग अलग ज़िलों में अलग अलग नाम के तौर पे सेलिब्रेट किया जाता है। जैसे शिमला सिरमौर में से बीशा या बिशु के नाम से मनाया जाता है। वहीं किन्नौर में बीश और रशकयांग के नाम से, मंडी कांगड़ा में बिसोवा के नाम से ये त्यौहार प्रचलित है और पांगी के चंबा में से लीशु के नाम से मनाया जाता है। बैसाखी के मेले भी जो हैं प्रदेश भर में लगते हैं इस दिन और ये बैसाख का जो हमारा महीना है उसकी पहली तारीख को आता है, जो अप्रैल का मंथ होता है। और जो ये माना गया है कि जो विशु शब्द है वो भगवान विष्णु से लिया गया है। भगवान विष्णु की नाम की वजह से इसे बिशु के रूप में जाना जाता है और शिमला के जो पहाड़ी एरिया है वहाँ इसे बिसु का साजा भी कहते हैं। साजा का जो मतलब है पहाड़ी भाषा में वो पहला दिन होता है इंडियन कैलेंडर के किसी भी मंथ का, उसे साजा या संक्रांत के रूप में भी मनाया जाता है। और इस दिन जो है काफ़ी रिचुअल स्पिरिचुअल भी काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता है ये त्यौहार। लोग हरिद्वार जाके जो है वो नहाते भी हैं और स्नान का अपना महत्व है। शिमला तत्ता पानी जो है शिमला के पास जो डिस्ट्रिक्ट मंडी में पड़ता है, वहाँ मारकंडा बिलासपुर और बाणगंगा कांगड़ा में भी है जो स्नान की जो मेलों के दौरान स्नान की जो प्रथा है वो काफ़ी प्रचलित है। तो लोग दूर दूर से आके इन स्थानों पे स्नान करते हैं। और इस दिन जो है शिमला और सिरमौर में ठोडा का आयोजन किया जाता है और लोअर हिमाचल में कुश्ती, कबड्डी आदि खेलों का आयोजन भी किया जाता है। तो पूरे प्रदेश भर में इसे बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब भी करें। आपको बता दें हमारी टेस्ट सीरीज़ जो है वो काफ़ी डिस्काउंटेड रेट में चल रही है, तो आप इसे भी अवेल कर सकते हैं स्क्रीन पे दिए गए नंबरों द्वारा। टेस्ट सीरीज़ के अलावा हमारी मंथली मैगज़ीन है वो भी मार्केट पे अवेलेबल है, आप उसे भी ले सकते हैं। आपके सुझावों का हमें इंतज़ार रहेगा। Thank you and all the best.